नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी बीमारी को दूर करने के लिए कुछ आसान और सफल घरेलू उपचार आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही दर्दनाक बीमारी होती है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं बवासीर की समस्या के बारे में। दोस्तों, बवासीर की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो कि बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक होती है। इसका तरह तरह के उपाय खोजने में लोग लगे रहते हैं, लेकिन कुछ घरेलू उपायों की मदद लेकर भी इसे दूर किया जा सकता है। दोस्तों, बवासीर का घरेलू इलाज अथवा बवासीर दूर करने के उपाय आयुर्वेद में है या नहीं, इस बात को लेकर लोग हमेशा चिंता में रहते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको पाइल्स के सफल आयुर्वेदिक इलाज के बारे में बता रहे हैं, जिन्हें अगर आप लोग अपनाएंगे तो आप स्वस्थ लाइफ जी सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको बता देते हैं कि बवासीर दो प्रकार की होती है। जी हाँ, ये जानना आप लोगों के लिए जरूरी है। दोस्तों, पहली बवासीर होती है खूनी बवासीर और दूसरी बवासीर होती है बादी वाली बवासीर। दोस्तों, खूनी बवासीर में मस्से खूनी सुर्ख होते हैं और उनसे खून गिरता है, जबकि बादी वाली जो बवासीर होती है उसमें मस्से काले रंग के होते हैं और मस्सों में खाज, पीड़ा और सूजन होती है। अतिसार, संग्रहणी और बवासीर ये एक दूसरे को पैदा करने वाले होते हैं। तो इसके उपाय क्या क्या हो सकते हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, बवासीर के रोगी को बादी और तले हुए पदार्थ नहीं खाने चाहिए जिनसे पेट में कब्ज की संभावना हो। हरी सब्जियों का आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। बवासीर से बचने का सबसे सरल उपाय यह है कि शौच करने के बाद जब मल द्वार आप साफ करें तो गुदा द्वार को उंगली से डालकर अच्छी तरीके से साफ करें। जी हाँ दोस्तों, इससे आपकी कभी भी बवासीर की समस्या आने वाले टाइम में नहीं होगी। इसके लिए ये बात जरूर ध्यान रखें कि मलद्वार में डालने वाली उंगली का नाखून कतई बड़ा नहीं होना चाहिए, नहीं तो भीतरी मुलायम खाल के जख्मी होने का खतरा होता है। दोस्तों, शुरुआत में यह उपाय अटपटा लगता है, लेकिन शीघ्र ही इसके अभ्यस्त हो जाने पर यह तरोताज़ा महसूस करने लगता है। दोस्तों, बवासीर के उपचार अब आप लोगों को बता देते हैं। तो दोस्तों, कौन-कौन से उपाय ये चलिए जानते हैं। दोस्तों, आपको जीरे को ज़रूरत के अनुसार भूनकर उसमें मिश्री मिलाकर मुंह में डालकर चूसना है तथा भीने हुए जीरे को पीसकर मस्सों पर अगर आप लोग लगाते हैं तो बवासीर की बीमारी में बहुत जल्द फायदा देखने को मिलता है। ये उपाय है जो आप कर सकते हैं। दूसरे उपाय की बात करते हैं। दोस्तों, पके केले को बीच से चीरकर दो टुकड़े कर लें और उस पर कत्था पीसकर छिड़क दें। इसके बाद उस केले को खुले आसमान के नीचे शाम को रख दें। दोस्तों, सुबह को उस केले को प्रातःकाल की क्रिया करके खा लें। एक हफ्ते तक इस प्रयोग को करने के बाद भयंकर से भयंकर बवासीर भी होगी, वो भी दूर हो जाएगी।
बात करते हैं अगले उपाय की। दोस्तों, छोटी पिपली को पीसकर चूर्ण बना लें और शहद के साथ लेने से अगर आप लोग इसे लेते हैं शहद के साथ तो आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। दोस्तों, बात करते हैं अगले उपाय की। दोस्तों, एक चम्मच आंवले का चूर्ण सुबह शाम शहद के साथ अगर आप लोग लेते हैं तो बवासीर में आपको लाभ देखने को मिलेगा। इससे पेट के अन्य रोग भी समाप्त हो जाएंगे। दोस्तों, खूनी बवासीर में नींबू को बीच से चीरकर उस पर चार ग्राम कत्था पीसकर बुरक दें और उसे रात में छत पर रख दें। सुबह दोनों टुकड़ों को चूस लें। यह प्रयोग पाँच दिन तक अगर आप लोग करते हैं तो खूनी बवासीर का ये एक शर्तिया घरेलू उपचार है। जी हाँ दोस्तों, इससे भी बहुत ज़्यादा बवासीर में फ़र्क देखने को मिला है। इसके अलावा बात करते हैं अगले उपाय की। दोस्तों, हम आपको बता दें, ये हम आपको अलग अलग तरह के घरेलू नुस्खे बता रहे हैं, इनमें से किसी एक का आप चयन करें और उस उपाय को ट्राई करके देखें, आपका बवासीर ज़रूर ठीक होगा। तो ऐसे ही उपचारों में अगला उपाय आता है दोस्तों, पचास ग्राम रीठा। जी हाँ दोस्तों, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। इसको आपको क्या करना है कि तवे पर रखकर कटोरी से ढक देना है और उसके बाद तवे के नीचे आग जला देनी है। एक घंटे में रीठे जल जाएंगे और ठंडा होने पर रीठों को खरर कर लें या फिर जो सिलबट्टा होता है उस पर पीस लें। इसके बाद सफ़ेद कत्थे का चूर्ण 20 ग्राम और कुश्ता फौलाद तीन ग्राम लेकर उसमें रीठे 20 ग्राम भस्म मिला दें। उसे सुबह शाम मक्खन के साथ खाएं। जी हाँ दोस्तों, ऊपर से दूध पी लें। दोनों प्रकार के बवासीर में 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आपको आराम मिल जाएगा। और दोस्तों, अंत में आपको एक आखिरी उपाय बता देते हैं। दोस्तों, हरसिंगाल के फूल तीन ग्राम, काली मिर्च एक ग्राम और पीपल एक ग्राम सभी को पीसकर चूर्ण जलेबी की 50 ग्राम चाशनी में मिला लें। रात को सोते समय पाँच छः दिन तक इसे खाएं। यह खूनी बवासीर का शर्तिया घरेलू उपचार है। लेकिन इस उपाय को अपनाने के बाद एक बात का जरूर ध्यान रखें कि कोई भी ऐसा भोजन इसके बाद ना करें जो कि कब्ज पैदा कर सकता है। तो दोस्तों, ये सारे वो घरेलू उपाय थे जिनमें से किसी एक का आप चयन कर सकते हैं और इसको अपना सकते हैं। यह खूनी बवासीर का शर्तिया इलाज है और इससे आपकी बवासीर चार से पाँच दिनों में तुरंत सही होने लगती है। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की जानकारी आप लोगों के लिए, जो कि थी बवासीर से राहत दिलाने के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।